मम्मी जी, आप फिर से उठ गए मम्मी जी। मैंने आपको कहा था ना, आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। चलो, दवाई लो आप पहले। बहू, सारे दिन बिस्तर में लेट लेट कर मेरा मन भर गया है। मैं सोच रही थी थोड़ा घर का काम कर लूँ। तेरी भी मदद हो जाएगी बहू। मम्मी जी, अभी इनका फ़ोन आया था। वो हॉस्पिटल होते हुए गए थे। उन्होंने आपकी रिपोर्ट देख ली है। रिपोर्ट आपकी एकदम सही आई है मम्मी जी। ये लो, दवाई ले लो आप। बेटा, तू सारा दिन काम करती है। मैं तो पूरे दिन बेड में बैठी रहती हूँ बेटा। या तो तू बोलती है सो जाओ मम्मी। तू भी अकेली कितना काम करेगी? तेरी भी मदद हो जाएगी थोड़ी। मम्मी जी देखो, अभी भी आपके अंदर थोड़ी बहुत कमज़ोरी है। उसके लिए आपको रेस्ट तो करना पड़ेगा, तभी जाके ठीक होगे ना आप। बेटा कितना रेस्ट करूँ? मुझसे नहीं होगा अब। हाँ? तेरे घर के काम में मदद कर दूँगी मैं। मुझे रेस्ट करने को मत बोल बहू। मम्मी जी आप काम भी तो कितना करती हो। अब इस उम्र में इतना काम करोगी तो अच्छे अच्छे की तबीयत खराब हो जाती है। अरे बहू मैं थोड़ा बहुत घर का काम करूँगी इधर उधर चक्कर लगाऊँगी तो मुझे लगता है मैं तंदुरुस्त भी रहूँगी। बिस्तर में पड़ी पड़ी बिल्कुल कमज़ोर सी हो गई हूँ। कैसी कमज़ोरी है ये? ठीक ही नहीं हो रही कितने दिन हो गए हैं। अच्छा तो मम्मी जी मैं एक काम करती हूँ मैं दीदी को बुला लेती हूँ फ़ोन करके। अब दीदी ही आपको समझा सकती है आपका भी मन बदल जाएगा। बस यही कमी थी उसको और बुला ले तू। अब तेरे जैसे वो समझाएगी मुझे। तू कम है जो उसको और बुला रही है इधर। मम्मी जी मैं दीदी को फ़ोन करके आती हूँ अब वही समझाएगी आपको। तब तक आप ये दवाई ले लो। अरे बहू सुन तो सही। अब तो ज़िंदगी दवाई गोलियों में ही निकल रही है। भाभी अरे दीदी आ गए आप। आ जाओ आ जाओ। भाभी क्या बात हो गई? मम्मी की तबीयत ज़्यादा खराब हो गई क्या जो आपने मुझे फ़ोन करके बुलाया? वो भी अचानक से फ़ोन किया भाभी आपने। अच्छा हुआ दीदी आप आ गई। आप ना मम्मी जी को अच्छे से समझाओ। मम्मी जी इस उम्र में भी उठ के घर का काम करने लग जाती है। मैं तो उनको लाख मना कर दूँ फिर भी वो कहती है तू अकेला कितना करेगी मैं भी करूँगी तेरे साथ काम। बल्कि मुझे कोई ऐतराज है ही नहीं अकेले काम करने में। ज़बरदस्ती मेरे पीछे लगी रहती है काम कराने के चक्कर में। पहले तो उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, अब आप ही बात करो उनसे। भाभी मम्मी भी ना, मैं उनको फ़ोन में इतना समझाती हूँ कि इस उम्र में काम मत किया करो। अब मैं जाकर करती हूँ बात उनसे। हाँ और नहीं तो क्या, जाओ और अच्छे से समझाओ। तब तक मैं चाय बना के लेके आती हूँ आप लोगों के लिए। आप तब तक दोनों माँ बेटी बात करो, मैं करती हूँ बात भाभी मम्मी से। ससुराल में भी भाभी मुझे टेंशन ही रहती है मम्मी की। अब जाकर अच्छे से समझाती हूँ मम्मी को। ठीक है दीदी, कमरे में ही है मम्मी जी।
मम्मी, आपकी जिद की वजह से मुझे आपको समझाने के लिए अपने ससुराल से यहाँ आना पड़ रहा है और रोज रोज अच्छा भी नहीं लगता मम्मी। बेटा, मैं कहाँ जिद कर रही हूँ? मम्मी, मुझे तो लग रहा है आप भैया भाभी के पैसे ही बचा रहे हो। भैया भाभी तो इतने अच्छे हैं, वो आपको महँगे से महँगे हॉस्पिटल में भी दवाई दिलवा देंगे, पर आपको खुद को ही ठीक नहीं होना। आप ही कहते होंगे कि मुझे तो सस्ते से हॉस्पिटल में ले जा। हाँ? सब पता है मुझे, तभी आप ठीक नहीं हो रहे। और काम इतना करते हो आप इस उम्र में, ये कोई उम्र है काम करने की? भाभी बता रही थी मुझे कि आप उनके मना करने के बाद भी बिस्तर से खड़े हो जाते हो और काम करना स्टार्ट कर देते हो। डॉक्टर तो बेटा सभी अच्छे ही होते हैं और तेरे भैया भाभी तो मेरे बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं। मम्मी, आपको क्या लगता है मैं इस घर में नहीं रहती तो मुझे कुछ खबर नहीं है, कुछ पता नहीं है? भाभी मुझे इस घर की पल पल की खबर देती है, खासकर आपकी। और भाभी ने आज ही मुझे बताया है कि आप कैसे खड़े होकर घूमने लग जाते हो, इतने बीमार हो फिर भी, इतनी कमजोरी आ रखी है, काम करना जरूरी है क्या आपको? अब बेटा रोज रोज ऐसे बीमार रहूंगी, बिस्तर में पड़ी रहूंगी तो फिर तो शर्म ही आती है मुझे। पैसे भी तो कितने लगते हैं। जिद्दी हो मम्मी आप, मुझे क्या पता नहीं है? मैं कुंवारी थी ना तब भी आप ऐसे ही करते थे, कितना भी मना कर लो आपको, करनी आपको खुद की मन मर्जी है। अब बेटा ऐसे रोज रोज बीमार होके मेरा तो मन सा उठ गया है, अब तो दवाइयाँ ले लेके अब चुकी हूँ। अब चल तू आई है तो अंदर मेरी जो अलमारी है ना, उसके अंदर एक गहने का बॉक्स पड़ा है जो मैंने पीले कपड़े में लपेट रखा है, वो ले आ। उसका मैं क्या करूँगी? अरे तू तो क्या ही करेगी, मैं बोल रही हूँ ना, जा लेके आ। अच्छा ठीक है, लेके आती हूँ। देखना बेटा, पीले कपड़े में ऊपर ही लपेट के रखा हुआ है। लो मम्मी, क्या करोगे इसका? हाँ बेटा, ये गहने का जो बॉक्स है ना, तू रख ले। क्या? हाँ बेटा, तू रख ले इसे। मम्मी, मैं क्या करूँगी इसका? इसमें तो आपका हार है मम्मी। मैं दे रही हूँ ना तुझे, ले ले। अच्छा, आपने मेरे लिए रख रखा है इसको। हाँ बेटा। बेटा इसमें एक सोने का हार है और सोने के कंगन है, ये तेरे लिए निकाल के रखा था मैंने। बहुत दिन रात करे सेवा और बेटी ले जाए सारे गहने, ये क्या बात हुई? मम्मी जी का मुझे इस रूप का तो पता ही नहीं था। मम्मी जी को डॉक्टर के पास भी मैं ही लेके जाती हूँ, उनकी सेवा भी करती हूँ, दवाई पानी का सब चीज़ का ख्याल भी रखती हूँ उनका। लेकिन मम्मी जी भी ना, उनका मन बदला ही नहीं मेरे लिए। सही कहते हैं लोग, बहू तो बहू ही रह जाती है, कितना भी सेवा पानी कर लो सास ससुर की, उनको वो चीज़ कभी दिखती ही नहीं है। दे दो बेटी को सब कुछ, अब करवा लेना मुझसे सेवा।
बेटी को दिए हैं ना गहने और पैसे तो बेटी ही करेगी अब सेवा। ये सास लोग ना कभी भी बहू की माँ जैसी नहीं बन सकती। इतने तो हम अपने मायके में अपनी माँ की सेवा भी नहीं करते, जितनी हम अपनी सास की करते हैं। सारे दिन हाथ में चाय पानी देती हूँ इनके। इतनी सेवा करती हूँ इनकी कि मम्मी जी ये काम मत करो, वो काम मत करो। लेकिन इनको तो आखिरी में बेटी ही याद आती है बुढ़ापे में। हम्म। मम्मी, इनकी चमक तो अभी तक नहीं गई, वैसे के वैसे ही है अभी तक ये। हाँ बेटा। मम्मी एक मिनट। भाभी भाभी, एक मिनट यहाँ आना जरा। हाँ दीदी। भाभी, अब आप ही देखो, मम्मी अपना हार का सेट मुझे दे रही है। अच्छी बात है दीदी, मम्मी जी दे रहे हैं आपको तो रख लो, ले जाओ। भाभी, मैं कैसे ले लूँ ऐसे? आप हो इस घर की बहू तो तो इस हार में हक भी आप ही का है। मैं नहीं लूँगी भाभी से। भाभी, मम्मी का ध्यान आप रखते हो, सारे दिन देखभाल आप करती हो मम्मी की। आप सेवा करती हो तो हार भी आप ही लोगी, मैं कैसे ले लूँ ये हार? मेरी सास ने भी मुझे दिया है हार, क्योंकि मैं उनकी सेवा करती हूँ। तो फिर उस हिसाब से मम्मी ये गहने आपको दे। बेटा, तुझे मैं दे रही हूँ ना, तो तू रख ले। पूरे थोड़ी ना दे रही हूँ तुझे, तेरी भाभी के लिए भी रखे हैं मैंने। एक सेट मैंने अंदर और रख रखा है, वो तेरी भाभी का है और ये तेरा है। अच्छा मम्मी, भाभी के लिए भी है, ये तो और भी अच्छी बात है। मुझसे भूल हो गई, मम्मी जी मुझे और दीदी को तो बराबर ही रखती है। लेकिन मम्मी मैं नहीं लूँगी इसको, इस पर मेरा हक नहीं है। भाभी है इस घर की बहू तो फिर मैं कैसे ले जाऊं? बेटा दो सेट है मेरे पास, एक मेरे ससुराल वालों की तरफ से और एक तेरे नाना नानी ने मुझे दिया था शादी के वक्त। तो एक मेरी मायके की तरफ का है और एक ससुराल की तरफ का है, तो उसमें से एक तुझे दे दूंगी और एक तेरी भाभी को। मैं अपनी खुद की मर्जी से दे रही हूँ। बेटा मेरे लिए तो तुम दोनों ही बराबर हो, मेरे लिए तो तुम दोनों ही बेटियां हो। मैं ऐसा नहीं मानती कि वो बहू है तू बेटी है। देख लो मम्मी, आपको जैसा ठीक लगे। बेटा मैंने तुझे जन्म दिया है, तू मेरी बेटी है, तुझे मैं टाल नहीं सकती। और ये इस घर की बहू है तो इसका भी इस घर में पूरा हक बनता है। तो तुम दोनों को मैंने बराबर रखा, तुम दोनों के बीच कभी मन मुटाव नहीं होगा। मैंने ये कैसे सोच लिया कि सास के गहनों में हमेशा बहू का ही हक होता है। दीदी भी तो मम्मी जी की बेटी है, क्या सास गहने देगी तभी बहू सेवा करेगी? अब तुम दोनों ही बताओ, मेरे कौन से तीन चार बेटे हैं जो बहुएं आपस में बांट लेगी, जो बंटवारा होगा। मेरे तो खाली एक तू है और तेरा भाई है, दोनों का अब मैंने बराबर बराबर दे दिया। अब बेटा तेरे जगह कोई लड़का हो जाता उसको भी तो देना पड़ता ना, इसलिए मेरे लिए तो लड़का लड़की कुछ नहीं है, मेरे लिए तो मेरे बच्चे हैं दोनों।
मेरी भी आत्मा संतुष्ट हो गई कि मेरे बच्चों में कभी लड़ाई नहीं होगी। मैंने ना तुम दोनों को हमेशा बराबर रखा है। अब तेरी भाभी की शादी में जितना सोना तेरी भाभी को दिया है ना, मैंने उतना ही सोना तेरी शादी में तुझे दिया था। अब तक मैंने तुम्हें बराबर रखा था तो मैंने सोचा ये दो सेट पड़े हैं, जब तक मेरे हाथ पांव चल रहे हैं, जब तक तुम दोनों को दे देती हूँ। अब मैं तो दवाई गोलियों के ऊपर ही चल रही हूँ। और बेटा तू अपनी भाभी का सेट और देख लेना। अब बेटा, बेटियों का भी तो घर पे हक होता है ना। इतने साल पली बड़ी है यहाँ तू, तो मेरे लिए तो हमेशा तू छोटी बच्ची ही रहेगी। अब तेरी भाभी को तुझे मैंने हमेशा बराबर रखा है, तब ऐसे ही अच्छे से रहना। नमस्ते दोस्तों, तो आज की आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। हम।